तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले question को हम लोग करते हैं ये भी एक सुन्दर सा question है और ये दो concept से मिलके बना है photoelectric effect वाला जो concept था और साथ-साथ atom से मिलके बना हुआ ये question तो अगर इस question में कर हम लोग बात करें तो कहता है कि hydrogen atom ground state में है और absorb photon of ultraviolet radiation of wavelength 50 nanometer तो चलो ये अगर hydrogen atom में ये nucleus है और ग्राउंड state में n is equal to 1 में कोई electron है इसकी energy minus 13.6 electron volt है तो ये जो energy होती है ये इसकी total energy होती है भी careful तीक है ये इसकी total energy होती है और इस energy से ये nucleus attach रहता है ठीक है ये इससे attach रहता है और इसी energy को हम work function बोलते थे work work function जो term था वो 5 से हम लोग denote करते थे वो 13.6 electron volt क्योंकि अगर मैं plus 13.6 electron volt दे दूंगा तो ये electron पुरी तरह से free हो जाएगा रिलीज हो जाएगा तो वो जो energy छुडाने के लिए यूज होती थी वही तो work function थी मेरे भाई चलो अब करता है इस पर हमने इस पर हमने लेंडा डाल दिया फिफ्टी नैनो मीटर का वेवलेंड तो इस जो फोटान आया इस पोटान की सारी की सारी energy ले लिया तो जब यह सारी की सारी energy ले लिया तो अगर इसके पास ज्यादा energy होगा तो यह यह इस इलेक्टान के पास कुछ kinetic energy होगी तो जो incident energy है यहां से work function फोटो इलेक्टिक एपक्र वाला constant प्लस इसको kinetic energy देने में यूज होगे तो incident energy is equal to work function प्लस kinetic energy में यूज होगे अभी हमी क्या निकालना kinetic energy निकालना तो kinetic energy incident energy माइनस work function की कुल होगी incident energy की वेलू कितनी है इंसिदेन इनर्जी यह पान लेम्डा है नेनो मीटर में है तो बारह नंबर 402 और यह 50 हो गया और work function 5 की वेलू प्लस 13.6 अल्रेडी है तो जो काइनेटीक इनर्जी यहां से आ जाएगी वाजाएगी बारह नंबर 402 और 50 माइनस 13.6 तो फाइनली जब इसको solve करोगे करोगे तो यह 24.84 आ जाता प्यारे मचोई और यह माइनस 13.6 तो फाइनली जब इसको काइनलेट हरते है तो 11.24 electron bolt आ जाता है इस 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 the kinetic energy of what? इस इस the kinetic energy of the ejected electron जो बाहर आया वो झाल